Hey guys, welcome to our YouTube channel anime Parasite. आज मैं आपके सामने transcend the gods the black troops Chinese series के एपिसोड 7 को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल Anime Parasite को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। शुरुआत के सीन में बैकग्राउंड के साथ हमें एक वॉइस सुनाई देती है। super seminary के रिपोर्ट के हिसाब से दुश्मन सोलर सिस्टम में एंटर कर चुका है, पर सारे सैटेलाइट्स उन्हें एनालाइज करने में एबल नहीं है। दरअसल सेमिनरी चीफ न्यूज सुन रहा होता है। ह्यूमन हिस्ट्री में ये पहला हमें सारी आर्मी प्रिपेयर्ड होते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर हमें सारे ब्लैक ट्रूप्स हीरोज एक साथ दिख रहे हैं। लीना से सियोलुन बताता है, मैं क्रॉस फॉर्मेशन में उनकी डरावनी प्रेजेंस को फील कर सकता हूँ। वो बहुत बड़ा था, ऐसा लग रहा था कि फायर पावर से भरा हुआ हो। लीना बोलती है, टाओ टाई आ रहा है। सिंजैन पूछता है, हम उसे टाओ टाई क्यों बुलाते हैं? रिप्लाई देती है, अर्थ ने उसे टाओ टाई कहकर बुलाया था। सियोलुन पूछता है, क्या वे अर्थ पर अटैक करेंगे? लीना उनसे पूछती है, सन वुकोंग यहाँ पर क्यों नहीं है? सन वुकोंग यहाँ पर हमें जंगल में अकेला दिखाई देता है। टियानहे सिटी पर अटैक की न्यूज टीवी पर दिखाया जा रहा था। पूरे सिटी में लोग पैनिक कर रहे हैं। सभी लोग जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रहे होते हैं। यहाँ पर हमें सारे ब्लैक ट्रूप्स एक साथ प्लेन पर बैठने के लिए इकट्ठा होते हुए नजर आते हैं। सारे ब्लैक ट्रूप्स मेंबर्स को प्लेन पर बैठने के लिए बुलाया जाता है। सियोलुन यहाँ पर थोड़ा घबराया हुआ नजर आ रहा है। सेमिनरी चीफ उन सभी को मोटिवेट करते हुए कहता है, तुम सभी हमारे अनबीटेबल ब्लैक ट्रूप्स हो। लीना, सन वुकोंग, मैं इसे आप सभी को सौंप रहा हूँ। इसके बाद सभी प्लेन पर जाकर बैठ जाते हैं। चीफ उन्हें सैल्यूट करता है। एक ऑफिसर उन सभी को एनर्जी बढ़ाने के लिए कुछ खाने को देता है। उसी वक्त उन्हें एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट सुनाई जाती है। हम यूनशान एयरपोर्ट पर हेलीकॉप्टर को स्विच करेंगे और फिर टिहानहे सिटी की ओर फ्लाई करेंगे। सभी लोग जल्दी जल्दी खाने लगते हैं। यूनशान एयरपोर्ट पर उनका हेलीकॉप्टर लैंड करता है। जैसा कि हम ऑडियंस देख सकते हैं, सियोलुन का फेस उतरा हुआ दिखाई देता है। इसके बाद वे सभी बाहर निकलते हैं। उन्हें वहाँ पर बताया जाता है सभी वॉरियर्स अलग अलग हेलीकॉप्टर में बैठेंगे। सभी ब्लैक ट्रूप्स वॉरियर अपने अपने हेलीकॉप्टर पर जाने लगते हैं। कियांग वे पूछती है, क्या हर कोई गॉड के रिवर चैनल से कनेक्ट हो सकता है? हम यहाँ पर सन वुकोंग को भी हेलीकॉप्टर पर बैठा देख रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ लीना भी प्लेन पर बैठने जा रही होती है। वहाँ मौजूद एक सोल्जर पूछता है, कमांडर कौन है? लीना रिप्लाई देती है, मैं हूँ। सोल्जर कहता है, फिर से एक और गर्ल। लीना बोलती है, मैं लड़की नहीं हूँ, मैं एक देवी हूँ। इसके बाद वो प्लेन में बैठ जाती है। एक ऑफिसर सबसे कहता है, जिंदा वापस आना। इसके बाद सारे हेलीकॉप्टर को उड़ाने का सिग्नल दिखाया जाता है। फ्लैग दिखाते हुए सोल्जर उन्हें बोलता है, डरना मत, तुम सभी गॉड्स हो। सभी ब्लैक ट्रूप्स को सक्सेस वापस लौटने की विश के साथ हेलीकॉप्टर्स उड़ने लगता है। सारे ब्लैक ट्रूप्स हीरोज एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं। लीना बोलती है, सियोलुन, सन वुकोंग और मैं आगे की पहली टीम होंगे। हम शायद अटैक्स की फर्स्ट वेव का सामना करें, सिर्फ हम ही उनका सामना कर सकते हैं। हम ऑडियंस को आवाज सुनाई दे रही है। बैटल तीन घंटे पहले से ही चल रहा है। दुश्मन बहुत ही क्लेवर है। लीना कहती है, सन वुकोंग काश हम साथ में फाइट कर पाते। सारे ब्लैक ट्रूप्स का हेलीकॉप्टर टिहानहे सिटी की ओर जाने लगता है। उनका हेलीकॉप्टर बैटल फील्ड में एंटर करता है। ग्राउंड फोर्स से उन्हें कवर देने के लिए कहा जाता है। ब्लैक ट्रूप्स टारगेट के लोकेशन पर पहुंच जाते हैं। चारों तरफ बमबारी की वजह से काफी ज्यादा धुआं होता है। उन्हें बताया जाता है यहाँ पर अननोन यूनिट भी पहुँच रहे हैं। अचानक से ब्लास्ट होता है, सभी चौंक जाते हैं। दरअसल हेलीकॉप्टर नंबर वन रीना का हेलीकॉप्टर ब्लास्ट की चपेट में आ गया था। वहाँ पर दुश्मनों का ट्रैप होता है। सभी को सावधानी से रहने का एडवाइस दिया जाता है। उसी पल हेलीकॉप्टर नंबर तीन को भी हिट कर दिया जाता है। हेलीकॉप्टर नंबर तीन में लियू चुआंग को हिट किया गया था। सियोलुन को वापस पीछे जाने के लिए कहते हैं। वहाँ पर एक आर्मर पहने दुश्मन उनके ऊपर अटैक कर रहा था। जैसे ही वुकोंग दुश्मन का सामना करने के लिए जंप करने जाता है, दुश्मन उसे पकड़ लेता है। वो आर्मर पहने इविल हमें स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। वो क्रिएचर बोलता है, god slaying operation light of the sun की हत्या करो। हमें यहाँ पर लीना नीचे गिरती हुई दिख रही है। एक ब्लैक ट्रूप सोल्जर बोलता है, ये बुरा हुआ, उनका टारगेट लीना है। वो क्रिएचर लीना के ऊपर एक वेपन से अटैक करता है। लीना खुद पे कंट्रोल नहीं कर पाती, वो सीधा नीचे गिरने लगती है। कियांगवे उसे देखकर भी उसकी हेल्प नहीं करती है, बल्कि वो बैटल पर फोकस करती है। सियोलुन के हेलीकॉप्टर के सपोर्ट से खड़ी हो जाती है। सियोलुन की नजर उस पर जाती है। कियांगवे बोलती है, आगे बढ़ते रहो, हमें तुरंत अटैक करना होगा। सियोलुन वंडर होकर पूछता है, क्या हम अभी भी फाइट करेंगे? कियांगवे, हम किसे डिस्ट्रॉय करेंगे? वो इविल क्रिएचर झाओ सिन के ऊपर भी अटैक कर देता है। इसके बाद सियोलुन के ऊपर भी हमला करता है। सियोलुन नीचे गिरने लगता है। वहीं कियांगवे को पकड़कर वो क्रिएचर दूर फेंक देता है और उसके ऊपर फायरिंग करके ब्लास्ट कर देता है। वहीं दूसरी तरफ सियोलुन तेजी से रोड पर आकर गिरता है। वहाँ पर Military फोर्सेस मौजूद होते हैं। उसे जमीन पर देखकर बोलते हैं, क्या ये ब्लैक ट्रूप है? सभी लोगों का ध्यान सियोलुन पर जाता है। एक सोल्जर उसे हेल्प करने के लिए जाता है। सियोलुन पूछता है, ये कौन सी जगह है? सोल्जर बताता है, ये येलो विलेज है, मैंने हवा में हो रहे बैटल को देखा था। सियोलुन कियांगवे के बारे में सोल्जर से पूछता है। उसी वक्त कियांगवे एक हेलीकॉप्टर से नीचे उतरती है। सियोलुन उसे आवाज लगाता है। कियांगवे इधर उधर ध्यान दिए बिना बोलती है, जवाबी हमला करने के लिए तैयार हो जाओ। सियोलुन के चौंकने पर कहती है, हम ब्लैक ट्रूप्स के सुपर सोल्जर हैं, जवाबी हमले के लिए तैयार हो जाओ। सियोलुन पूछता है, हम जवाबी हमला करने के लिए जा रहे हैं। उसी वक्त झाओ शिन नीचे गिरता है। कियांगवे आगे सबसे कहती है, हमें कवर प्रोवाइड करो, हम उन्हें डिस्ट्रॉय कर देंगे। सियोलुन उसे पूछता है, क्या डिस्ट्रॉय करें? लीना शायद मर चुकी है, सभी पर बमबारी हुई, हमें पीछे हटना चाहिए। कियांगवे उसे कहती है, तुम यहाँ क्यों हो?
सियोलुन रिप्लाई देता है, हम बहकावे में आ गए, क्या तुम्हें नहीं पता है हमने गलत अनुमान लगाया था, ये हमारा वॉर नहीं है। कियांग वे उसे थप्पड़ मारते हुए बोलती है, ये हमारा वॉर है, यहाँ से चले जाओ, मुझे तुम्हारे जैसा साथी नहीं चाहिए। लगातार उसे मार रही होती है। शिन को दुश्मनों को डिस्ट्रैक्ट करने का ऑर्डर देती है। सियोलुन कहता है, सबको मरने के लिए मत भेजो, तुम गुस्से में हो। कियांग वे गन निकाल कर उसके आर्मर पर फायरिंग करने लगती है। जैसे ही शिन पर पॉइंट करती है वो कहता है, मैं जाऊंगा। इसके बाद दोनों वहाँ से चले जाते हैं। सियोलुन उनके जाने के बाद उड़ने की काफी कोशिश करता है पर वो गाड़ियों से टकराकर नीचे गिर जाता है। उसके द्वारा उड़ने की सारी कोशिशें नाकाम थी। वो बुरी तरह से टकराकर जमीन पर गिर जाता है। चारों तरफ धुआं होता है। झाओ शिन हमें यहाँ पर दिख रहा है। ब्लूटूथ पर एक ब्लैक ट्रूप सोल्जर शियोलुन से कहता है, मुझे लगा तुम उड़ सकते हो। जवाब देता है, हाँ मैं उड़ सकता हूँ। उसे बैटल के लिए जाने को कहता है। सियोलुन उड़कर एक बिल्डिंग की छत पर जाता है। वहीं लीना अभी तक मिसिंग होती है। लियो चुआंग को लीना को ढूंढने का ऑर्डर मिलता है। यहाँ पर हमें किलीन पूरी हिम्मत से बैटल फील्ड में दिख रही है। कियांग वे एक छत पर लैंड करती है। सियोलुन उड़कर ऊपर की तरफ जाता है। वहीं कियांग वे Military को फायर के लिए रेडी रहने को बोलती है। कुछ ही देर में वे सभी दुश्मन पर फायरिंग कर देते हैं। सियोलुन डिसबैलेंस होकर जमीन पर गिर जाता है। सियोलुन से उसका साथी पूछता है, तुम ठीक तो हो, कहाँ पर हो? सियोलुन जवाब देता है, पता नहीं मैं कहाँ पर हूँ, दुश्मन यहाँ चारों तरफ है। वहीं किलीन के पीछे दुश्मन पड़ जाते हैं। शिन को उसे हेल्प करने के लिए बुलाया जाता है। दूसरा ब्लैक ट्रूप सोल्जर किलीन को कवर करते हुए दुश्मन हेलीकॉप्टर को डिस्ट्रॉय कर देता है। कियांग वे कवर मांगती है ताकि वो दुश्मनों को डिस्ट्रॉय कर पाए। सियोलुन कहता है, मुझे लग रहा है मैं दुश्मनों से घिरा हुआ हूँ, मैं अपना आखिरी वर्ड्स छोड़ना चाहता हूँ। उसे रोड पर एक फोन पड़ा मिलता है। इसके बाद अपने पेरेंट्स के लिए एक वीडियो बनाता है। कहता है, मैं दुश्मनों से घिरा हुआ हूँ, किसी भी पल मैं मर सकता हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या करूँ, मुझे सेमिनरी को ज्वाइन करने का पछतावा है। बहुत ज्यादा इमोशनल दिख रहा है। आगे कहता है, मुझे किसी से प्यार हो गया है, उसका नाम कियांग वे है, मैं उसी के लिए यहाँ पर आया था, वो अभी भी फाइट कर रही है, मैं मरते दम तक लड़ूंगा, मैं उसे बता नहीं पाया, मुझे कोई पछतावा नहीं है, उन्हें मेरी जरूरत है, मैं लड़ूंगा, मॉम डैड मैं अपने होमलैंड के लिए लड़ूंगा। इसके बाद फोन को रोड पर रख देता है और बैटल टीम को सपोर्ट करने का डिसाइड करता है। अगर आपको मेरा ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है, इस वीडियो पर लाइक एंड comment करें। साथ ही हमारे चैनल anime Parasite को सब्सक्राइब जरूर कर ले। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।